राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे एक पति की बहुत ही दुख भरी कथा, जिसे सुनकर रोना आ जाएगा। इसलिए दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल Apni Sanskriti को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। एक गांव में सात भाई अपने बूढ़े माता-पिता और एक बहन के साथ रहते थे। सातों भाइयों की शादी हो गई थी और सारे मिलजुल कर एक साथ रहते थे। जो उन सात भाइयों में सातवां भाई था, सबसे छोटा, उसकी पत्नी बहुत सुंदर थी और वह बहुत ही समझदार और पूजा पाठ करती थी। उसकी भगवान में बड़ी लगन थी। यह देखकर उसकी छह की छह जेठानियां उससे काफी ईर्ष्या करती थीं और सास ससुर को भी उसके खिलाफ भड़काती रहती थीं। जो बड़े छह भाई थे उनका खेती बाड़ी का काम था और जो छोटा भाई था वह साहूकार के यहाँ नौकरी करता था। जब बड़े छह भाई खेती बाड़ी का काम करते थे तो उनकी पत्नियों को बड़ी खेत पर जाकर काम करवाना पड़ता था, किंतु जो सातवां भाई था उसकी पत्नी खेत पर नहीं जाती थी, क्योंकि उसका पति तो नौकरी करता था, इसलिए वह घर में खाना पकाने का काम करती थी। इसलिए भी बड़ी छह जेठानियां उससे बहुत जलती थीं। उन्हें लगता था कि यह तो सुख से जी रही है और हमारे नसीब में कष्ट ही कष्ट है, जो हमें खेत पर भी जाकर काम करना पड़ता है। तो वह उसे अलग-अलग तरीके से सताती रहती थी और उसे सताने के लिए कुछ ना कुछ षड्यंत्र रचती रहती थी। एक दिन क्या होता है कि हमेशा की तरह दिन ढलते ही छोटा भाई काम पर से लौट आता है और बाकी छह भाई भी खेत पर से आ जाते हैं। नहा धोकर सभी भाई साथ में खाना खाते हैं। उनके माता पिताजी बहन भी खाना खाती हैं। बाद में उनकी पत्नियां भी खाना खाने बैठती हैं। तो जो बड़ी छह जेठानियां, जो बड़े भाइयों की जो पत्नी थी उसकी जेठानियां होती हैं, वे जल्दी जल्दी से खाना खा लेती हैं, हाथ मुंह धोकर जल्दी से और रसोई से फटाफट से बाहर निकल जाती हैं, ताकि उन्हें रसोई का कोई काम नहीं करना पड़े। बेचारी छोटी देवरानी सारे घर, सारी रसोई की साफ सफाई, बर्तन मांजना और फिर सारी रसोई को समेटकर सब काम निपटा कर चुपचाप अपना ऊपर अपने कमरे में सोने के लिए चली जाती है। वहां उसका पति उसकी राह देख रहा होता है। दोनों कुछ देर गपशप करते हैं और फिर सो जाते हैं, क्योंकि उसका पति अपनी पत्नी को बहुत प्यार करता था। वह उसके भोलेपन से बड़ा परेशान रहता था कि उसकी भाभियां उसके भोलेपन का बहुत फायदा उठाती हैं।
इधर नीचे क्या होता है कि जब छोटी छोटी देवरानी सारा काम निपटा कर अपने कमरे में सोने के लिए चली जाती है तो छह की छह जेठानियां रसोई घर में इकट्ठी होती हैं और उसे उसे और सताने के लिए दिमाग लड़ाती हैं। वे बाहर पिछवाड़े, घर के पिछवाड़े जाकर एक सांप पकड़ कर लाती हैं और उसे पानी के घड़े में छोड़कर ऊपर से ढक्कन लगाकर चुपके से अपने कमरे में जाकर सो जाती हैं। पूरे दिन जो है हारी थकी होने का नाटक करती हैं कि हम तो खेत पर काम करने में बहुत थक गए, इसलिए वो सो जाती हैं। अब दूसरे दिन सुबह वो जल्दी से नहीं उठती हैं तो दूसरे दिन हमेशा की तरह जैसे ही दिन का उदय होता है तो छोटी देवरानी जो होती है, छोटी बहू है, जाग जाती है और अपने रोज के कार्य करने में लग जाती है। अपने दैनिक कार्य करके वह खाना पकाने के लिए रसोई में जाती है तो जाकर वह पानी के घड़े में जैसे ही पानी निकालने के लिए उसका ढक्कन ऊपर उठाती है और हाथ अंदर डालती है तो उसके हाथ में सांप काट लेता है। वह सातों भाइयों के पिता यानी जो उसके अपने ससुर थे उनको आवाज देती है और कहती है, घर में सोए ससुर मेरे, मुझे सांप ने डस लिया है, मुझ में विष भर दिया है। तब उसका ससुर जवाब देता है, घर मकान है चौबंदी, दहलीज बनाई है पासानी, कहाँ से लक्ष्मी कौन आयो हैरी। ससुर का जवाब सुनकर वह सास को मदद के लिए पुकारती है, घर में सोए सासू मेरे, मुझे सांप ने डस लिया है, मुझे विष से भर दिया है। सास जवाब देती है, घर मकान है चौ चौबंदी, चारों तरफ जो चार दीवारी बनी हुई है, दहलीज बनाई है पासानी, यानी कि पत्थर की दहलीज बनाई है। हे बहू यानी हे लक्ष्मी, कौन आया हैरी। सास का जवाब सुनकर भी वह एक एक करके सब देवर जेठो जेठानियों को मदद के लिए पुकारती है, ननंद को भी पुकारती है, लेकिन एक एक में से सब वही जवाब देते हैं। आखिर मैं अपने पति को पुकारती है। पलंग पर सोए पति मेरे, मुझे सांप ने डस लिया है, मुझे विष से भर दिया है। पत्नी की पुकार कानों में पड़ते ही पति हड़बड़ाकर जाग जाता है और दौड़कर रसोई घर में घुसता है। रसोई में वह देखता है कि वहां उसकी पत्नी मरी पड़ी है और विष से उसका सब नीला पड़ गया है। पत्नी को मरी देखकर पति को बेहद दुख होता है और वह बहुत रोता है और भगवान से कहता है कि हे भगवान, यह तो बहुत भोली भाली थी, तुम्हारी परम भक्त थी, हे माता रानी, इसके साथ इतना बुरा क्यों हुआ है? और उसका सब कंधे पर उठाकर बाहर ले आता है और उसे घर की दहलीज पर रखता है।
उधर जो उसकी जो सबसे छोटी बहू थी, उसके मायके में भी एक अनहोनी हो जाती है, क्योंकि वहां के आंगन में जो तुलसी का बिरवा था, यानी तुलसी का जो गमला था, वह एकदम उसमें तुलसी सूख कर मर जाती है। उसे देखकर छोटी बहू का जो भाई होता है, उसके मन में आशंका उत्पन्न होती है कि कहीं उसकी बहन के साथ कोई बुराई या अनहोनी तो नहीं हो गई, क्योंकि उसने अपनी डोली में बैठते वक्त कहा था, अपने भाई से बोली थी कि भाई अगर मेरे ऊपर कोई संकट आ गया तो यह तुलसी भी मर जाएगी। भाई एक पल का भी समय ना गवाए और जो कपड़े पहने थे उन्हीं कपड़ों में दौड़कर बहन की ससुराल पहुंचता है और वहां सबसे पहले जो उसका छोट बहन का ससुर होता है उससे पूछता है, ससुर जी, ओ ससुर जी, मेरी बहन कहाँ गई? ससुर कहता है, तुम्हारी बहन बंधो हमने नहीं देखी। ससुर का जवाब सुनकर भाई उसकी सास से पूछता है, उससे भी उसे वही जवाब मिलता है। बाद में वह बहन की जेठ जेठानी और ननंद से पूछता है, सभी से उसे एक ही जवाब मिलता है। आखिर में वह अपनी बहनोई के पास जाकर पूछता है, बहनोई, ओ बहनोई, मेरी बहन है कहाँ गई? सुनते ही बहनोई जोर जोर से रोने लगता है और सारी बात साले को बताता है। साला अपनी बहन की मृत्यु की खबर सुनकर फूट फूट कर रोने लगता है। कुछ ही देर तक, कुछ देर तक वह रोता रहा। उसके बाद बहन को जीवित करने के लिए भगवान से आराधना करने लगा। करने की यह सोचकर कि वह उठकर मंदिर की ओर चला जाता है कि भगवान से प्रार्थना करता है। अब सातवां भाई सोचता है कि पत्नी का शव ज्यादा देर तक घर पर रखना उचित नहीं है, उसे अग्नि दे देनी चाहिए। तब वह जाकर अपनी माँ से कहता है, ओ माँ, ओ मेरी माँ, बहू की तुम्हारी गोद भरना है, उसे काजल कुमकुम लगाना है। तो माँ कहती है, मरी हुई तुम्हारी पत्नी को तुम ही काजल कुमकुम लगाना, मरी हुई तुम्हारी पत्नी की तुम ही गोद भराना। मरी हुई अपनी पत्नी की गोद भराई करने के लिए वह माँ जो है तैयार नहीं होती है। यह देखकर वह अपनी बड़ी भाभी से कहता है कि वह उस रस्म को पूरी करे, लेकिन वह भी सास की तरह जवाब दे देती है। उसके बाद वह दूसरी, तीसरी, चौथी ऐसे करके अपनी छह की छह भाभियों से विनती करता है, लेकिन कोई भी तैयार नहीं होती है। अब घर में गोद भरने की रस्म पूरी करने के लिए कोई और सुहागन नहीं थी, इसलिए वह सोचता है कि वह स्वयं ही उस रस्म को पूरा करेगा।
वहां से उठकर वह बाजार जाता है और साड़ियों की दुकान पर जाकर दुकानदार से कहता है, दुकानदार भाई, ओ दुकानदार भाई, मुझे एक जड़ी की साड़ी और चोली देना। दुकानदार पूछता है, इतनी रात गए साज सिंगार की क्या हुई है तुम्हें जरूरत? वह कहता है, जरूरत को लगे आग, मेरी प्रीत की बगिया तो आज हो गई है नष्ट। दुकानदार समझ जाता है कि कुछ अनर्थ हुआ है। वह एक साड़ी चोली उसे दे देता है। उसे लेकर वह फूल वाली के पास जाता है और कहता है, फूल वाली माँ, ओ फूल वाली माँ, मुझे कुछ फूल दे दो। फूल वाली पूछती है, इतनी रात गए साज सिंगार की क्या हुई है तुम्हें जरूरत? वह कहता है, जरूरत को लगे आग, मेरी प्रीत की बगिया तो हुई है यहाँ नष्ट। फूल वाली समझ जाती है कि कुछ अनर्थ जरूर हुआ है। वह एक फूलों की माला उसे दे देती है। उसे लेकर वह पड़ोस पड़ोसन के पास जाता और उससे कहता है, पड़ोसन भाभी, ओ पड़ोसन भाभी, मुझे काजल कुमकुम देना। पड़ोसन पूछती है, इतनी रात गए साज सिंगार की क्या हुई है तुम्हें जरूरत? वह कहता है, जरूरत को लगे आग, मेरी प्रीत की बगिया तो हो गई है नष्ट। पड़ोसन उसे काजल कुमकुम दे देती है तो सारी सामग्री लेकर वह घर पहुंचता है। पत्नी के सबको नई साड़ी चोली पहनाता है, बालों पर फूलों की फूलों की वेणी से सजाता है, काजल कुमकुम लगाता है और अपने पिता से कहता है, पिताजी, ओ मेरे पिताजी, तुम्हारी बहू की चिता की रचना तो मेरे पिताजी कहते हैं, मरी हुई तुम्हारी पत्नी है, तुम ही अर्थी उसकी सजाना। पिता के न कहने पर भी वह अपने बड़े भाई से कहता है कि पिता उसकी जो अर्थी में नहीं आता है। तब वह अपने बड़े भाई से कहता तो बड़ा भाई भी वैसा ही जवाब देता है। बाद में वह एक एक करके सब भाइयों से कहता है तो सारे भाई उसे वैसा ही जवाब देते हैं। आखिर में वह रोता बिलखता पड़ोसियों के घर जाता है और उनसे कहता है, पड़ोसी भाइयों, मेरी पत्नी की अर्थी सजाना। पड़ोसी उसकी अर्थ, पत्नी की अर्थी सजाने के लिए तैयार हो जाते हैं। तब वह चिता कहाँ सजाई यह पिताजी से पूछता है। पिताजी, ओ पिताजी, उसे कहाँ अग्नि दूं, उसे किस रास्ते से बाहर निकालूं? तो पिता कहता है, उसे बाहर का रास्ता दिखाना, मरी हुई उस स्त्री को पिछले दरवाजे से ले जाना, मरी हुई उस स्त्री को सीमा के बाहर चला देना। पिताजी की बात सुनकर उसे बहुत दुख होता है। वह अपनी माँ से पूछता है तो माँ भी ऐसा ही जवाब देती है। तब वह एक एक करके अपने भाइयों से पूछता है तो भाई भी उसे ऐसा ही जवाब देते हैं। आखिर में वह अपनी बहन से पूछता है, बहना, ओ मेरी बहना, उसे कहाँ अग्नि दूं, उसे किस रास्ते से बाहर निकालूं? तो बहना कहती है, ओ बांधव मेरे, ओ मेरे भाई, उसे पिछवाड़े का रास्ता मत दिखाना, उससे मुख्य द्वार से ले जाना, तुलसी वृंदावन के पास अग्नि देना। बहन की बात सुनकर वह पत्नी का शव उठाता है और मुख्य द्वार से बाहर निकालकर पड़ोसियों की सहायता से तुलसी के पास उसकी चिता जलाता है। तब उसका साला वहां आ जाता है। वह भगवान को प्रसन्न करके अपनी बहन को जीवित करने का वरदान प्राप्त कर चुका था। भगवान ने उसे बैत की छड़ी दी थी। वह छड़ी अपनी बहन के मस्तिष्क के ऊपर घुमाता है तो तुरंत ही उसकी बहन, जो यानी कि सबसे छोटी बहू थी, वह जीवित होकर बैठ जाती है और उसके शरीर पर एक भी घाव का निशान नहीं रहता है। वह बिल्कुल पहले जैसी स्वस्थ दिखाई देती है। बहन को जीवित देखकर भाई को बेहद खुशी होती है और उसका पति भी बहुत खुश होता है। अब जो छोटी बहू थी, उसका भाई क्या कहता है कि अपने बहनोई से कहता है कि तुम दोनों अब यहाँ नहीं रहोगे, साथ मेरे घर चलोगे। वह तुरंत एक पालकी लेकर आता है, उसमें बहन और बहनोई को बैठाता है और बैंड बाजे के साथ उन्हें अपने घर ले जाता है। वह उसकी बहन बड़े सुख से अपना जीवन बिताती है, क्योंकि वह तो माता रानी की परम भक्त थी। माता रानी ने उसकी और उसके भाई की लाज रखी थी। पिता जो ससुर ससुर जो पिता समान थे, सास थी जो, उन्होंने तो उसको बिल्कुल भी मान नहीं दिया। जीते जी तो वे उसकी कदर नहीं करते थे, मरने के बाद भी उन्होंने उसको कोई सम्मान नहीं दिया। देवरानी जेठानियां तो घर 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 के रिश्ते होते हैं, लेकिन बुरे समय में तो सब एक हो जाते हैं, लेकिन उसकी तो जेठानियां भी उसके साथ नहीं मिली। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चैनल को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें। हे माता रानी, हे avsan mata, जैसे आपने उस भाई ने अपनी बहन की रक्षा करी, उस भाई ने अपनी बहन की लाज बचाई, भगवान ने उस भाई को ऐसा वरदान दिया कि उसने अपनी बहन के सारे कष्ट हर लिए, वैसे ही इस कहानी को कहने वाले और इस कहानी को सुनने वाले सबके कष्ट हर लेना। बोलो avsan mata की जय।